नमस्कार दोस्तों, ऑलराउंडर बात कर रहा हूं। तो स्वागत है आप सबका ऑलराउंडर फैमिली में। तो कैसे हैं आप सब, क्या चल रहा है? उम्मीद करता हूं कि मेरे छोटे मेरे प्यारे भाई सभी अच्छे होंगे। तो यूट्यूब कम्युनिटी गाइडलाइन की वजह से ये छोटा सा डिस्क्लेमर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो इसके इसको मैं पढ़ के सुना देता हूं। यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइन को फॉलो करने के लिए ये हमें बोलना पड़ता है। तो इस गेम में वित्तीय जोखिम का एक तत्व शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया जिम्मेदारी से और अपने स्वयं के जोखिम पर इसे खेलें। तो ये डिस्क्लेमर मुझे बोलना पड़ता है क्योंकि यूट्यूब की एक कम्युनिटी होती है जिसको अगर हम फॉलो ना करें तो उसके रिगार्डिंग यूट्यूब हमारे ऊपर एक्शन लेता है और लिए हैं। मेरे दो तीन चार चैनल उड़ गए हैं जो कि बहुत बड़े थे, तो मैं नहीं चाहता कि भाई ये चैनल भी उड़े। तो ऐसी कोई भी इनलीगल एक्टिविटीज़ को हम बढ़ावा नहीं देते। वीडियो बना रहे हैं as a entertainment purpose, as a sport, as a cricket lover. तो चलते हैं मैच के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं जो कि कल खेला जाएगा। पीएसएल का मैच नंबर था 21, Islamabad United versus Quetta Gladiator के बीच में ये महामुकाबला खेला जाएगा। अगर हम रेट की बात कर लेते हैं तो 53 55 पैसे का रेट चल रहा है, इस्लामाबाद यूनाइटेड फेवरेट नजर आ रहा है। और वहीं पे अगर हम पिछले 10 मुकाबलों की बात करते हैं तो इस्लामाबाद यूनाइटेड पांच मुकाबले जीती है, वहीं पर Quetta Gladiator भी पांच मुकाबले जीती है। तो यहाँ पे 50-50 का मामला नजर आ रहा है, तो मतलब बराबरी का मुकाबला है अगर देखा जाए तो। जब जब ये टीमें आपस में लड़ती हैं तो भाई बराबर का मामला होता है, 50-50% का। तो वहीं पे अगर हम विनिंग पोल की बात करते हैं तो इस्लामाबाद 38 परसेंटेज, अड़तीस परसेंटेज इस्लामाबाद और Quetta Gladiator 62, बासठ परसेंटेज Quetta Gladiator. तो यहाँ पे भी देखो बाजी मारता है Quetta Gladiator. अब मेरी समझ से ये बाहर है कि भाई इतनी बड़ी टीम इस्लामाबाद यूनाइटेड जो कि परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा, और दूसरे नंबर की बात करते हैं क्वेटा की, तो क्वेटा अभी तक जितने भी मुकाबले खेले गए हैं अपने सभी मुकाबले हारी है, एक ही मुकाबला जीती है। तो वहीं पर अगर हम अगर हम इस्लामाबाद यूनाइटेड की बात करते हैं तो पिछले छह मुकाबलों में से चार मुकाबले जीती है, दो मुकाबले हारी है। क्वेटा सबसे नीचे बैठी है और वहीं पर इस्लामाबाद की बात करते हैं तो ये तीसरे नंबर पर बैठी है। तो भाई देखो ज़मीन और आसमान का अंतर है, और ये ज़मीन और आसमान का अंतर रेट में तो समझ में आ रहा है, लेकिन अगर इनकी इनके पुराने मैचेस अगर हम देखते हैं तो उसमें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि देखो पाँच में से पाँच मुकाबले, मतलब दस मुकाबलों में से पाँच पाँच दोनों टीमें जीती हैं, तो बराबर का मुकाबला यहाँ पे लग रहा है। और विनिंग पोल की अगर हम बात कर लें तो विनिंग पर पोल में Quetta Gladiator आगे नजर आ रहा है। तो इस हिसाब से मुझे ये लग रहा है कि ये वाला मैच काफ़ी ऊपर नीचे होगा, अच्छा होगा, कलरफुल होगा। तो भाई ये वाला जो रेट चल रहा है इसको अंडर एस्टिमेट कर देना, क्योंकि रेट के चक्कर में ये मत सोचना कि आप इस्लामाबाद की तरफ ही चलें। आप ये सोचना कि भाई जो रेट चल रहा है ना, इस रेट में आप प्लस करते चलना क्वेटा को, और भाई आपको मैच में मज़ा आएगा, कलर मिलेगा और आप ट्रेडिंग भी कर सकते हो उस मैच में। तो एक ही टीम के ऊपर बैठ के मैच में प्ले मत करना। और जो भी हमारी फाइनल अगर वैसे टीम है तो इस मैच में Islamabad United है। और मैं एक बात और बोलूँगा सभी भाइयों से, प्रॉब्लम होती है मुझे यार, आज भी मैंने पास कराया मैच लाहौर कलंदर वर्सेस मुल्तान सुल्तान का बोल कर गया था, रात में वीडियो डालकर गया था, बताया था सभी भाइयों को, सारे पॉइंट्स भी बताए थे, हर वो चीज़ पे बात भी की थी कि भाई इस मैच में हो क्या सकता है। तो मैंने ये बताया था आपको कि जब जब मुल्तान सुल्तान वर्सेस लाहौर कलंदर के बीच में मुकाबला होता है तो वहाँ पे लाहौर का प्रदर्शन काफ़ी अच्छा होता है, पल्ला हमेशा भारी नजर आता है। फाइनल की भी बात कर लें, इन दोनों के बीच में फाइनल हुआ था जो कि लाहौर कलंदर जीती थी। तो देखो लाहौर के पास अभी बॉलिंग में काफ़ी अच्छी नज़र आ रहे थे, उनके बॉलर जो कि टच में नज़र आ रहे हैं, उनके बैट्समैन भी टच में नज़र आ रहे हैं। सेम बिलिंग से लेके जितने भी उनके प्लेयर हैं टॉप के, बाबर सॉरी फ़खर जमान तक काफ़ी टच में नज़र आ रहे हैं। तो इसलिए मैंने बोला था जो भी प्रोडिक्शन अपनी थी इस मैच में वो लाहौर थी। अगर किसी भाई ने वीडियो नहीं देखा तो देख लेना, मैंने बताया था। और जितने भी हम प्रेडिक्शन अपने चैनल पर करते हैं भाई, मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूँ, इतना बोल रहा हूँ, उसमें से अगर मैं दस टीमें देकर जाता हूँ तो उसमें नौ टीमें प्लस हो जाती हैं। तो अंडर एस्टिमेट मत करना, अंडर एस्टिमेट मत करना। और एक बात और बताऊंगा आप सभी भाइयों को, Islamabad United की टीम की बात कर लेते हैं तो Islamabad United में कौन सा ऐसा प्लेयर होगा जो कि अच्छा परफॉर्मेंस कल के मैच में कर सकता है। तो सबसे पहले अगर हम कैप्टन की बात कर लेते हैं, Islamabad United का कैप्टन शादाब खान रहेगा जो कि चार ओवर खेलता है, चार ओवर फेंकेगा और बैटिंग भी कर सकता है, तो ऑलराउंडर की भूमिका निभा सकता है कुल मिला के। तो वहीं पे अगर हम बात कर लें आसिफ अली की, तो ये प्लेयर हिट के लिए तो सही है, लेकिन भाई अगर मैच काफ़ी पड़ा हो और इस्लामाबाद के अगर जल्दी विकेट गिर गए फर्स्ट बैटिंग पे तो ये नहीं कर पाएंगे कुछ। तो वहीं पे अगर हम टच की बात करते हैं तो सबसे अच्छा टच में बंदा नजर आ रहा है आजम खान, जो कि अभी रिसेंटली दो मैचेस जिता कर आया है। एक मैच में हंड्रेड प्लस रन मारे थे और दूसरे मैच में इसने इतनी अच्छी पारी खेली थी जो कि रिसेंटली अभी कराची के साथ मैच हुआ था। तो मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूँ कि इसमें इस टीम में जो भी प्लेयर मैं आपको बता रहा हूँ वो टच में नज़र आ रहे हैं और उनकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। तो इसमें देखो Shadab Khan, Azam Khan, Colin Munro, Alex Hales भी आ गए हैं इसमें। यार सबसे अच्छी बात तो ये है कि एलेक्स हेल्स बहुत बड़ा प्लेयर है, टच में भी नज़र आ रहा था पिछले वाले मैच में, तो पावर प्ले में काफ़ी अच्छे रन मारे एलेक्स हेल्स ने। और अगर हम बॉलिंग की बात कर लें, फजल हक फारूकी काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं। और वहीं पे अगर हम बात कर लेते हैं अपने और प्लेयरों की बात करते हैं तो इसमें टॉम कोरम को भी खिलाया जा सकता है और खेल भी रहे हैं, अच्छा प्रदर्शन भी कर रहे हैं। तो मैन मैन प्लेयर की बात कर रहा हूँ। अगर हम वैसन वेंडर डोसन की बात करते हैं तो देखो अभी तक इनको इतने सारे मौके दिए गए हैं तो वो पारी नज़र नहीं आई है वेंडर डसन से। तो देखते हैं कि भाई ये मैच नंबर इक्कीस में ये कैसा क्या कर सकते हैं। तो वहीं पे देखो इनकी इनकी बैटिंग मुझे काफ़ी प्यारी लगती है Islamabad United की। देखो हसन अली एक ऐसे हैं जो कि मैच अगर फंसा पड़ा हो तो भाई ये अपनी स्ट्राइक रेट से जिता सकते हैं, कम बॉलों में ज़्यादा रन बनाकर। वहीं पर आजम खान भी भाई काफ़ी टच में नज़र आ रहे हैं। सबसे बड़ी फॉर्म चीज़ होती है तो जो कि फॉर्म है अभी आजम खान के पास, तो अगर कभी मैच फंस जाता है, पचपन में पचास चाहिए, पैंतालीस में अस्सी चाहिए, तो भाई ये आजम खान अगर टच में नज़र आ, आ रहा है तो ये बना देगा रन। तो वहीं पे अगर हम कॉलिन मुनरो की बात करते हैं तो कॉलिन मुनरो को आप अच्छे से जानते हो कि कैसा प्लेयर है, आज काफ़ी अच्छी स्ट्राइक रेट के साथ ये प्ले करता है। और वहीं पे अगर हम एलेक्स हेल्स की बात करते हैं तो भाई इनका प्रदर्शन किसने नहीं देखा, सबसे बेहतरीन प्रदर्शन रहता है इनका टी ट्वेंटी में, तो ये भी काफ़ी अच्छे टॉप के प्लेयर हैं। तो वहीं पे अगर हम बात करते हैं मोहम्मद गुरबाज की, तो भाई ये भी प्लेयर काफ़ी अच्छा है, ये ये पावर प्ले में आते हैं और भाई छः ओवर में ही गेम को एकदम से बदल देते हैं, तो ये ऐसे प्लेयर हैं। तो भाई अच्छी टीम है, बहुत अच्छी टीम है, इनके पास बैट्समैन की कमी नहीं है, इनके पास बॉलिंग की कमी नहीं है, इनके पास ऑलराउंडर की कमी नहीं है। तो कल के मैच में सिर्फ यही चीज़ का वेट करना आप लोग कि कब आपको क्वेटा फेवरेट मिल जाए। क्वेटा फेवरेट जैसे ही मिलता है इस्लामाबाद पर टूट पड़ना, इस्लामाबाद प्लस करते चलना। तो वहीं पे अगर हम क्वेटा की बात कर लेते हैं तो क्वेटा में मोहम्मद नवाज भाई समझ से बाहर है भाई, चार ओवर भी डालते हैं, पिटते भी नज़र आ रहे हैं और बैटिंग भी नज़र नहीं आ रही इनकी। और वहीं पे अगर हम बात करते हैं जेसन रॉय, तो देखो निकल गए हैं बांग्लादेश के लिए, तो ये अवेलेबल नहीं हो पाएंगे और वैसे भी इनका फॉर्म अभी चल नहीं रहा था पीएसएल में। तो वहीं पे अगर हम बात करते हैं तीसरे प्लेयर की, तो गुप्टिल, मार्टिन गुप्टिल ने अभी तक एक ही इनिंग ऐसी खेली है जिसमें मैच जिताया था, दूसरी इनिंग अभी नहीं आई है। और वहाँ पे अगर हम बात करते हैं सर सरफराज अहमद की, भाई कैप्टन हैं Quetta Gladiator के, सबसे बड़ी हार तो यही है कि ये कैप्टन है। अगर ये हट जाते हैं ना क्वेटा से तो क्वेटा के शायद अच्छे दिन भी आ जाएं। ज़्यादा बॉलें खेलते हैं, कम रन बनाते हैं, मैच हरवा देते हैं, जीता हुआ मैच भी दे देते हैं, गिफ्टेड कर देते हैं। तो पिछले मैच में इनकी टीम ने बॉलिंग से काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करा था, लेकिन उसके बावजूद भी बैटिंग से कुछ नहीं कर पाए थे, बैटिंग से कुछ नहीं कराए थे। पेशावर के साथ इनका मैच था, काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हुए नजर आए थे, फिर उसके बाद भी ये मैच हार गए थे। तो मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूँ कि इस टीम में जो दिखाई दे रहा है वो है नहीं। अभी एक प्लेयर ज़रूर आया है, उसका नाम मैं अभी बता दे रहा हूँ आपको, एक मिनट रुकना। ये रहा ये प्लेयर will Sameed, ये काफ़ी अच्छा प्लेयर है, ये रन मारता हुआ दिख जाएगा आपको पावर प्ले के अंदर अंदर। ये ओपनिंग आते हैं भाई, ये ओपनिंग में अच्छा प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे और अच्छा प्रदर्शन जैसे ही करेंगे तो क्वेटा ऊपर जाएगी। क्वेटा जैसे ही ऊपर जाएगी तो मौके पे चौका मार देना, इस्लामाबाद को प्लस कर लेना। तो मेरे अकॉर्डिंग इस मैच का जो विनर हो सकता है वो Islamabad United हो सकता है, as a entertainment purpose, not a illegal activities. तो आप इंटरटेनमेंट कर सकते हो Islamabad United के साथ। और दूसरी बात ये।
मैं, मैं प्रेडिक्शन कब कर रहा हूँ, कितने बजे कर रहा हूँ, ये भी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट वाली बात है। मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूँ तीन बज के अड़तालीस मिनट पे, जब आप सो रहे हो पूरी दुनिया सो रही है। तीन बज के अड़तालीस मिनट, ऑलमोस्ट चार बजने का समय हो गया। मैंने कोई अलार्म रख के ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो बना रहा हूँ, मैं सोकर जागा हूँ, ऐसा नहीं है। मैं कंटिन्यू जाग रहा हूँ और जागता हूँ। जब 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 आप सो रहे होते हैं तब तब मैं वीडियो बना रहा हूँ। जब आप जागते हो मॉर्निंग में तब मेरे वीडियोस को देखते हो और इंटरटेनमेंट करते हो और प्लस भी होते हो। तो मैं सिर्फ एक ही बात बोल रहा हूँ, हाथ जोड़ रहा हूँ, आपके पैर छू रहा हूँ, आप अगर भाई मानते हो तो भाई मुझे सपोर्ट करो, आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करो अगर इसमें वीडियो देख रहे हो। ये भी तो देखो बंदे की भाई बात तो देखो कि वो दो दो तीन तीन चार चार बजे वीडियो बना रहा है आप सबके लिए, और इसमें मेरा कुछ भी नहीं जा रहा है, कुछ भी नहीं मिल रहा है, सॉरी कुछ भी नथिंग, बस टाइम लगा रहा हूँ। सब लोगों का प्यार और सब लोगों का सपोर्ट मिल रहा है मुझे, उसी चीज़ की खुशी है मेरे लिए। तो ये व्हाट्सअप नंबर दिया, अगर कोई भी कंक्लूजन, कोई भी प्रॉब्लम या कोई भी समस्या है इन फ्यूचर कभी भी, तो एनी कंडीशन मुझे कॉल मैसेज कभी भी एनी टाइम कर देना, मैं रात दिन आपके लिए अवेलेबल रहूँगा, ये मेरा वादा है। और तीसरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात, तो ये मैच देखो मैं अभी आपको चार बजे सब समथिंग मॉर्निंग बोलूँ या फिर नाइट बोलूँ, समझ से बाहर है, लेकिन अभी नाइट ही है तो नाइट ही बोलूँगा। तो तीन पचास पे ये वीडियो बना रहा हूँ और इतने टाइम पहले कोई टीम का विनर देकर जाना आप लोगों के लिए रिस्क रहेगा। तो मैं सिर्फ इतना बोल रहा हूँ कि अपनी टीम इस मैच में इस्लामाबाद है, लेकिन मैच में कुछ भी चीज़ें ऊपर नीचे होती हैं। मान के चलो कि कोई प्लेयर इंजर्ड होता है, किसी प्लेयर को प्लेइंग इलेवन से निकाल दिया जाता है, कौन सी प्लेइंग इलेवन आती है पता चलता है कि मैन प्लेयर ही प्ले नहीं कर रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं अप डाउन। तो उसके लिए मैं सिर्फ एक ही बात बोल रहा हूँ कि हमारे ऑलराउंडर फैमिली का जो चैनल है टेलीग्राम का, तो जल्दी से जल्दी फटाफट जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि ये मैच आपको साढ़े सात बजे हाथ पकड़ के मिलेगा, काम कराऊंगा आपको मैं और मेरे जितनी भी फैमिली है सब आपको यहाँ पे मिल जाएगी सात बज के तीस मिनट पर। ऐसा हम लोग कुछ आप लोगों से डिमांड्स नहीं करते कि भाई आप लोग हमें पैसा दो ये करो, आपको किसी को भी एक भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है ये सब कुछ। तो ये जो स्क्रीन पर चैनल शो हो रहा है टेलीग्राम का चैनल है, तो टेलीग्राम पर जाइए, सर्च कर लीजिए ऑलराउंडर फैमिली, जैसे ही हमारा चैनल आता है उसको ज्वाइन कर लेना। आने वाले अपकमिंग मैचेस होते हैं, हम सब अपने टेलीग्राम पर कराते हैं। तो और तीसरा तरीका ये है, तीसरी बात मैं ये बोलूँगा जाते जाते कि ऑलराउंडर फैमिली के ही नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लेना, इस चीज़ को देख के कर लेना भाई। चार पाँच दस दिन आप ज्वाइन करके रखो, सब्सक्राइब करके रखो, अच्छा नहीं लगता भाई बोल देना कमेंट बॉक्स पे कि भाई हमें नहीं रखना आपका चैनल सब्सक्राइब करके, हम जा रहे हैं आपको छोड़ के। अगर मज़ा नहीं आए, एक बार आओगे फैमिली का हिस्सा बन जाओगे और ज़िंदगी भर हमेशा रहोगे फैमिली में, हमेशा कभी भी नहीं आप छोड़ने की बात करोगे। तो ऑलराउंडर फैमिली के नाम से जो चैनल दिख रहा है आप सबको, इसको सब्सक्राइब कर लो। और देखो अगर किसी भी भाई को कोई भी प्रॉब्लम आ रही है टेलीग्राम ज्वाइन करने में, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल की डिस्क्रिप्शन में जाके टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी। तो यूट्यूब की डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पे आप सबको टेलीग्राम की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, टेलीग्राम की सॉरी लिंक मिल जाएगी। तो वहाँ जैसे ही आप क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आ जाओगे। और जैसे ही हमारा टेलीग्राम चैनल आता है तो उसको ज्वाइन कर लेना और हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाना। तो जाते जाते सिर्फ इतना बोलूँगा, सपोर्ट करते रहिए, कंटिन्यू वीडियो मिलती रहेंगी आप सबको आने वाले टाइम में, चाहे वो आईपीएल हो, चाहे वो पीएसएल हो, चाहे वो डब्ल्यूपीएल वुमेन का आईपीएल हो। तो आने वाले समय में बहुत सारे अच्छे अच्छे मैचेस आने वाले हैं। आप सबका सपोर्ट, आप सबका प्यार, आप सबका आशीर्वाद मिलता रहेगा तो आगे बढ़ते रहेंगे। तब तक के लिए चलता हूँ, अपना ख्याल रखिए, मैच के टाइम मिलते हैं।